हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे LCM और HCF क्या होता है, उसके कुछ एग्जाम्पल करेंगे, उसके मेथड देखेंगे क्या क्या होते हैं, उनको कैसे कैसे फाइंड किया जाता है। तो सबसे पहले देखते हैं LCM क्या होता है। The full form of LCM is least common multiple. तो फुल फॉर्म क्या होती है इसकी? लीस्ट कॉमन मल्टीपल, मतलब सबसे छोटा जो होगा, जो कॉमन होगा मल्टीपल, उसी को हम लोग क्या कहते हैं? LCM। LCM defined the least number which is exactly divisible by two or more number. यानी अगर हम लोग को दो नंबर दिए होंगे, उनमें जो सबसे छोटा नंबर मल्टीपल होगा और कॉमन होगा दोनों नंबर में या दो से ज़्यादा नंबर में, उसको हम लोग क्या कहेंगे? LCM। HCF, the full form of HCF is the highest common factor. मतलब अगर दो या दो से ज़्यादा नंबर दिए होंगे, उसके हम लोग फैक्टर निकालेंगे, उनमें जो कॉमन फैक्टर होगा और सबसे बड़ा होगा उसी को हम लोग क्या कहेंगे? HCF। Greatest factor present in between given two or more number, यानी कि जो भी कॉमन होगा और सबसे बड़ा नंबर होगा उसको हम लोग क्या कहेंगे? HCF। अब मेथड क्या है LCM और HCF को फाइंड करने के? तो दो तरह के मेथड हैं, एक तो है प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड और डिवीजन मेथड। प्राइम फैक्टराइजेशन में क्या होता है कि हम लोग सिर्फ और सिर्फ प्राइम नंबर से ही डिवाइड करते हैं, उनके फैक्टर निकालते हैं, उसके बाद हम लोग कॉमन नंबर ढूंढते हैं। चलिए एग्जाम्पल के थ्रू देखते हैं। तो हम लोग दो नंबर ले लेते हैं कोई, 15 एंड 24। इनका हम लोग को क्या फाइंड करना है? LCM। तो पहले प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड देखेंगे, तो 15 के फैक्टर करेंगे हम लोग, three into five. Twenty four के फैक्टर करेंगे तो क्या आ जाएगा? Two into two into two into three, two two ज़ा फोर, टू ज़ा एट, थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर। अब LCM हम लोग देखेंगे, इसमें पहले क्या कॉमन है हम लोग का थ्री और यहाँ थ्री है कॉमन, तो पहले कॉमन लिख लेंगे और बाकी जो हम लोग के फैक्टर बचे होंगे उनको भी लिख लेंगे। अब टू है यहाँ पे, टू है तो टू है, तो थ्री टाइम्स टू आ जाएगा और वन टाइम फाइव आ जाएगा। तो LCM क्या आ जाएगा? थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू ज़ा हम लोग का आ जाएगा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर फाइव ज़ा हम लोग के क्या आ जाएगा? वन ट्वेंटी। तो ये LCM आ जाएगा हम लोग का। अब हम लोग इसी को डिवीज़न मेथड से देखते हैं।
फिफ्टीन एंड ट्वेंटी फोर लिखेंगे, यहाँ वर्टिकल लाइन खींचेंगे। अब इनको डिवाइड करेंगे, पहले सबसे छोटे नंबर से डिवाइड करेंगे। तो यहाँ टू से फिफ्टीन नहीं हो रहा है लेकिन ट्वेंटी फोर हो रहा है, तो टू को ट्वेंटी फोर से डिवाइड करेंगे, क्या आ जाएगा ट्वेल्व। इस नंबर को क्योंकि डिवाइड नहीं हुआ इसको हम लोग ऐसे ही लिख लेंगे। अब फिर से ट्वेल्व हो रहा है टू से, तो फिर कर देंगे और इस नंबर को ऐसे ही लिख लेंगे। यहाँ क्या आ जाएगा सिक्स, फिर टू से हो रहा है टू थ्री ज़ा हो जाएगा, यहाँ यहाँ ऐसे लिख देंगे। अब ना तो फिफ्टीन टू से डिवाइड हो रहा है ना थ्री, इसलिए अगला नंबर देखेंगे हम लोग क्या आ जाएगा थ्री। तो थ्री से जब डिवाइड करेंगे फिफ्टीन फाइव टाइम्स और थ्री वन जा थ्री हो जाएगा। अब यहाँ पर वन हो गया है, अब यहाँ पे फाइव को हम लोग फाइव से डिवाइड कर देंगे, फाइव बन जा फाइव। तो एल सी तो LCM हम लोग का क्या आ जाएगा, यहाँ पे two into two into two, three times two है यहाँ पर, और फिर थ्री और five, three into five multiply करेंगे, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट थ्री ज़ा हो जाएगा हम लोग का ट्वेंटी फोर, और ट्वेंटी फोर फाइव ज़ा क्या हो जाएगा वन ट्वेंटी। और चाहे हम लोग प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से करें या हम लोग डिवीज़न मेथड से करें, हम लोग का LCM सेम आएगा। अब हम लोग देखते हैं HCF कैसे फाइंड करेंगे। तो फिर से हम लोग फिफ्टीन और ट्वेंटी फोर ले लेते हैं हम लोग। पहला मेथड लगाएं प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड, तो फिफ्टीन के फैक्टर करेंगे, क्या आ जाएगा three into five. Twenty four का फैक्टर निकालेंगे, क्या आ जाएगा हम लोग का two into two into two into three. अब HCF हम लोग का क्या आ जाएगा, अब हम लोग को ध्यान देना है कि हम लोग को सिर्फ इन दोनों नंबर में सिर्फ जो कॉमन नंबर है सिर्फ और सिर्फ वही लेना है, उसके अलावा हम लोग को कोई नंबर नहीं लेना। तो इन दोनों नंबर में सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे हम लोग का क्या कॉमन है थ्री, तो हम लोग का HCF जो होगा वो क्या हो जाएगा थ्री हो जाएगा। मतलब थ्री हम लोग का सबसे बड़ा फैक्टर है जिससे ये दोनों ही नंबर डिवाइड हो जाएंगे। इसके अलावा हम लोग का कोई नंबर इससे बड़ा नहीं है जो डिवाइड कर पाए इन दोनों को। इसी को हम लोग देखते हैं सेकंड वाले मेथड से, डिवीज़न मेथड से, फिफ्टीन एंड ट्वेंटी फोर।
अब हम लोग को इन दोनों नंबर को उसी नंबर से डिवाइड करना है जिससे ये दोनों ही नंबर एक साथ डिवाइड हो रहे हैं। तो देखते हैं टू से चेक करते हैं। टू से हम लोग का ट्वेंटी फोर तो डिवाइड हो जाएगा लेकिन फिफ्टीन नहीं होगा। तो अगला नंबर हम लोग का क्या है, थ्री। तो थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन हो जाएगा और थ्री एट ज़ा हम लोग का ट्वेंटी फोर हो जाएगा। अब इसके बाद हम लोग देखते हैं फाइव और एट किससे कटेंगे। अब ना तो ये दोनों नंबर टू से डिवाइड हो रहे हैं, ना तो थ्री से हो रहे हैं, ना तो फोर से हो रहे हैं। मतलब इसके बाद अब कोई नंबर नहीं बचा जिससे ये दोनों नंबर डिवाइड हों। इसका मतलब हम लोग का Hcf क्या हो जाएगा, सिर्फ और सिर्फ थ्री। तो ये था हम लोग का दोनों मेथड से Hcf निकालने का मेथड। यहाँ भी थ्री आएगा और यहाँ भी थ्री ही आएगा हम लोग का। अब Hcf निकालने का एक और मेथड देखते हैं हम लोग, long division method to find Hcf। दो नंबर ले लेते हैं हम लोग, 144 एंड 160। तो इसमें क्या करेंगे हम लोग, लॉन्ग डिवीजन मेथड में हम लोग जो बड़ा नंबर होगा उसको डिवाइड करेंगे हम लोग जो छोटा नंबर होगा। मतलब 160 को हम लोग डिवाइड किससे करेंगे, 144 से। जब डिवाइड करेंगे तो कितने टाइम्स ले जाएंगे, 144 वन जा वन वन फोर्टी फोर, माइनस करेंगे इसको तो हम लोग का क्या आएगा सिक्स और यहाँ वन, मतलब सिक्सटीन आ गया। अब सिक्सटीन जो हम लोग का रिमाइंडर बचा है, अब इससे हम लोग इस वाले नंबर को डिवाइड कर देंगे जिससे हम लोग ने पहले वन सिक्सटी को डिवाइड किया था। अब सिक्सटीन नाइन ज़ा कितना होता है, वन फोर्टी फोर, ये पूरा कैंसिल हो जाएगा। अब जो लास्ट में हमने जिस नंबर से डिवाइड किया वही हमारा क्या हो जाएगा, Hcf। और Hcf हम लोग का इसमें क्या आ जाएगा, सिक्सटीन। मतलब जो वन फोर्टी फोर और वन सिक्सटी का जो lcm आएगा वो कितना आ जाएगा, सिक्सटीन आ जाएगा हम लोग का। अब हम लोग देखते हैं रिलेशन बिटवीन lcm और Hcf, इनमें क्या रिलेशन होता है lcm और Hcf में। तो इसमें रिलेशन क्या होता है, प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर बराबर होते हैं क्या, lcm of two number into hcf of two number. यानी कि दो नंबर जो हम लोग के दिए होंगे उनका हम लोग क्या निकालेंगे, प्रोडक्ट निकालेंगे, मतलब उनको मल्टीप्लाई करना होगा और वो किसके बराबर होगा, उन्हीं नंबर के lcm और Hcf के बराबर होगा। तो दो नंबर हम लोग मान लेते हैं, let two numbers are twelve and fifteen. हम लोग ट्वेल्व और फिफ्टीन का lcm निकालेंगे और Hcf निकालेंगे।
तो ट्वेल्व और फिफ्टीन का हम लोग डिवीज़न मेथड से LCM निकालेंगे। तो पहले टू से डिवाइड करेंगे, टू सिक्स हो जाएगा, यहाँ फिफ्टीन रहेगा क्योंकि डिवाइड नहीं होगा। अब टू से फिर करेंगे, यहाँ थ्री टाइम्स हो जाएगा, यहाँ फिफ्टीन डिवाइड नहीं होगा। अब यहाँ पे थ्री से हम लोग कर देंगे, थ्री वन जा हो जाएगा, यहाँ थ्री फाइव जा हो जाएगा और यहाँ फाइव से करेंगे तो फाइव वन जा, फाइव वन जा हो जाएगा। LCM क्या आ जाएगा हम लोग का? Two into two into three into five, यानी टू टू ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व फाइव ज़ा हो जाएगा हम लोग का सिक्सटी। इसी तरह हम लोग Hcf निकालेंगे। अब पहले टू से डिवाइड नहीं होगा ये, हम लोग का कैसे डिवाइड होगा? थ्री से, तो थ्री हो जाएगा फोर जा और थ्री फाइव जा। अब इसके बाद ना तो ये टू से डिवाइड हो रहे हैं दोनों नंबर, ना तो थ्री से हो रहे हैं। इसके बाद कोई नंबर ऐसा नहीं है जिससे ये दोनों ही नंबर डिवाइड हो। इसका मतलब हम लोग का Hcf क्या हो जाएगा? थ्री हो जाएगा। तो Hcf हम लोग का क्या आ जाएगा? थ्री। हम लोग इस फार्मूले में पुट कर देते हैं इनको। तो प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर, इसका मतलब टू नंबर कौन कौन से थे? ट्वेल्व और फिफ्टीन। तो इनका मल्टीप्लाई करें, ट्वेल्व इंटू फाइव फिफ्टीन, और LCM हम लोग का क्या आता था? सिक्सटी, और Hcf हम लोग का क्या आया? थ्री। इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेल्व फाइव ज़ा हो जाएगा हम लोग का सिक्सटी, सिक्स कैरी आएगा, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व और सिक्स हो जाएगा एटीन। इसका मतलब प्रोडक्ट इन लोग का क्या आया हम लोग का? वन एट्टी आया। यहाँ क्या आएगा? सिक्सटी थ्री ज़ा वन एट्टी, और ये दोनों ही नंबर क्या आ रहे हैं? बराबर आ रहे हैं। इसका मतलब हम लोग का ये जो रिलेशन दिया गया था प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर, वो बराबर होता है LCM ऑफ टू नंबर और HCF ऑफ टू नंबर के। तो ये आज की हम लोग की क्लास थी जिसमें हम लोग ने देखा है LCM और Hcf हम लोग कैसे फाइंड करते हैं, उनके मेथड देखे और कुछ एग्जाम्पल देखे थे। तो आपको कैसी लगी वीडियो उसके बारे में कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.